Hello children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम सेकंड क्लास के Math का चैप्टर चौदह है, kitni malaen kitne phool में आने वाले सवालों को हल करना सीखेंगे। इस चैप्टर में हम जोड़ करना सीखेंगे, अलग-अलग संख्याओं को अलग-अलग तरीके से जोड़ना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें। एक और बात, अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल online study hub को सब्सक्राइब भी करें, साथ में दिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो देखिए, शुरुआत करते हैं। चैप्टर चौदह है, kitni malaen kitne phool. बन्नों की आई बारात, रानो बिल्ली और भूरू कुत्ता छत पर रस्सी कूद खेल रहे थे। रानो बिल्ली ने पहली बारी में पंद्रह और दूसरी बारी में तेरह कूद लगाई। अब यहां पर देखो बच्चों, ये है रानो बिल्ली और ये है भूरू कुत्ता। अब देखो, रानो बिल्ली ने पहली बारी में इसने कहा है मेरी कुल कूद हुई पंद्रह जमा तेरह पच्चीस, और यहाँ पर भूरू कुत्ता कहता है नहीं नहीं, तुम्हारी कुल कूद हुई पंद्रह जमा तेरह उनतीस। तो अब मुझे बताओ बच्चों, पंद्रह जमा तेरह कितना होता है? पच्चीस होते हैं, उनतीस होते हैं या कुछ और? यहाँ देखो, इसने कह रखा है आपके हिसाब से कितनी कूद हुई, कितनी होगी बताओ? पंद्रह जमा तेरह कूद दोनों को जोड़ेंगे तो ये तो अट्ठाईस हुए, है ना, अट्ठाईस कूद हुई। अब आगे इसने कहा कैसे किया, किस तरह से किया, तो वो हम देखो कैसे करेंगे। पंद्रह कूद लगाई रानो ने, इसने रानो बिल्ली ने, और उसके बाद उसने लगाई है तेरह कूद। ठीक है, पहली कूद जो है पहली बारी में पंद्रह, दूसरी बारी में तेरह। अब दोनों को क्या करेंगे, जोड़ेंगे। तो जोड़ने का यहां पर देखो ये चिन्ह है, ये लगाएंगे। अब पांच को और तीन को दोनों को जोड़ेंगे, पांच और तीन आठ, और एक और एक दो। ये बिल्कुल ध्यान देना है बच्चों आपको कि पीछे से जो है हमें जोड़ना शुरू करना है, ठीक है। और ये हो गए अट्ठाईस। तो इस तरह से ये कूद इनकी अट्ठाईस हुई।
अब आगे दे रखा है इसने, बच्चों को स्वयं करने दें, उनसे बातचीत करें, उन्होंने इसे कैसे किया है। तो ये बच्चों, आपको खुद करना था, मैंने इसको समझा दिया है। अब आगे है, चलो चलो, बन्नो बिल्ली की शादी है, शायद कुछ काम होगा। कौन कह रहा है बताओ? ये रानो बिल्ली कह रही है कि चलो चलो, बन्नो बिल्ली की शादी है, कुछ काम होगा, वहाँ चलते हैं। अब यहाँ पर भूरू कुत्ता कहता है, तभी सहनाई की आवाज़ सुनाई दी। ये देखो, सहनाई की आवाज़ जो है, इसको सुनाई दी है। अब एक बार बॉर्डर पर भी ध्यान दीजिए बच्चों। यहाँ पर देखिए बारह जमा सत्रह कितने होते हैं बताओ? आपको ये जोड़ना है। हाँ कितना हुआ? उनतीस। और कैसे आया? ये जोड़कर दिखाना है। जैसे बारह है और इसमें सत्रह जोड़ना है तो जोड़ का साइन भी लगाएँगे। दो और सात, नौ, और एक और एक, दो, ये हो गए उनतीस। इसी तरह से देखो बारह जमा सोलह, ये आपको जोड़ना है। जितने भी बॉर्डर पर सवाल दे रखे हैं, इस साइड भी है और बॉर्डर के इस साइड भी देखिए, ये रही है ना। इन सभी सवालों को आपको जोड़कर हल करना है बच्चों। अब आगे है, घर में मेहमान आने शुरू हो गए हैं। कल सबको मिठाई के डिब्बे देने हैं। तुम दोनों खाली डिब्बों में लड्डू डाल दो। इसने कहा, अब ये कहते हैं, ठीक है मौसी, हम डाल देंगे। अब यहाँ पर देखिए, अब ये इनकी मौसी कहती है, ठीक है, लेकिन ध्यान रखना कि हर डिब्बे में दस दस लड्डू ही डालने हैं। अब इसने कहा है दस दस लड्डू डालने हैं। अब इस पर ये कहता है, हाँ, हम दो बड़ी थैलियों में, थालियों में लड्डू डालकर ले आएँगे, फिर आराम से बैठकर डिब्बों में दस दस लड्डू डालते रहेंगे। अब यहाँ पर देखो, ये थालियों में जो है वो लड्डू ले आए थे और फिर लाने के बाद इन्होंने डब्बे में लड्डुओं को डाल दिया है, है ना। अब ये देखिए, रानो बिल्ली ने यहाँ पर दो डिब्बे में डाल दिए और यहाँ पर देखो ये बाकी लड्डू बच गए हैं। इसी तरह से भूरू ने भी क्या किया, भूरू ने इतने डब्बों में लड्डू डाल दिए और इसकी भी थाली में कुछ लड्डू जो है वो बच गए हैं। अब यहाँ पर देखो रानो के पास, इसने कहा है रानो के पास कितने डब्बे और बचे लड्डू कितने हैं, कुल लड्डू कितने हो गए, ये जो है हमें कंप्लीट करनी है इसको। रानो के पास, अब देखो रानो के पास देखते डब, डब्बे कितने हैं, एक डिब्बा और एक ये दो, दो डिब्बे हैं ना, तो हम यहाँ लिखेंगे दो।
और बचे लड्डू एक, दो, तीन। तीन जो है वो बचे हुए लड्डू हैं। अब कुल लड्डू कितने होंगे? तो इसके लिए क्या करेंगे? देखो, दो डब्बे थे, यानी हर डिब्बे में दस दस लड्डू, दस इसमें दस इसमें, कितने हो गए? दस और दस, बीस, यानी दो डिब्बे का मतलब है बीस, और तीन ये हैं तो बीस तीन तेईस, तो यहाँ पर हम लिखेंगे तेईस। अब है भूरू के पास, भूरू के पास कितने हैं? देखो, एक, दो, तीन, चार, चार डिब्बे हैं, तो हम लिखेंगे यहाँ पर चार। और यहाँ पर बचे लड्डू कितने? एक, दो, तीन, चार, चार लड्डू बचे हुए हैं। अब इसने कहा कुल लड्डू कितने हो गए? चार जो डिब्बे थे उनमें दस दस हैं तो दस, दस, बीस, दस, तीस, दस, चालीस, चालीस हो गए ना, और चार जो है वो बचे हुए, तो चालीस और चार चौवालीस। देखो चार डिब्बे, चार डिब्बे का मतलब चालीस होता है बच्चों, ठीक है, और चार बच गए हैं, लड्डू बचे हुए हैं, तो चालीस और चार चौवालीस। दोनों के पास, अब दोनों के पास कितने डिब्बे हुए? दो इसके पास और चार भूरू के पास, तो कितने हो गए? छह डिब्बे। बचे हुए लड्डू कितने हैं? तीन रानू के पास थे और चार भूरू के पास बचे, तो कितने हो गए? तीन और चार सात। अब इसने कहा कुल लड्डू, कुल लड्डू कितने हो गए? तो कुल लड्डू के लिए देखो बच्चों कितने डिब्बे हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, लिख भी दिया है छह डिब्बे, है ना। छह डिब्बे में का मतलब है साठ लड्डू और सात जो है वो अलग से बचे हुए लड्डू हैं, तो कितने हो गए? साठ और सात सड़सठ। यहाँ पर सड़सठ लड्डू जो है वो कुल लड्डू थे दोनों के पास। अब आगे है गिन्नी गिलहरी और उसकी दोस्त चींची चिड़िया ने मेहमानों के लिए आइसक्रीम बनाने के लिए डंडियां इकट्ठी करनी शुरू की। डंडियां गिनने में मुश्किल हो रही है। ये देखो, ये कह रही है, कौन है ये बताओ? गिन्नी गिलहरी। ये कह रही है कि डंडियां गिनने में तो मुश्किल हो रही है। अब इस बात पर उसकी दोस्त चींची चिड़िया कह रही है कि एक काम करते हैं, डंडियों के दस दस के बंडल बनाते जाते हैं। देखो दस दस के बंडल कहा है, और उन्होंने दस दस के बंडल बनाने शुरू कर दिए। तुम भी उनकी मदद करो डंडियां इकट्ठी करके गिनने में। तो चलो बच्चों, इकट्ठी करने में मदद करें क्या? हम्म, दस के बंडल बनाते हैं हम भी, ठीक है। अब देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छ, सात, आठ, नौ, दस। इस तरह से दस का हमें बंडल बनाना है। तो आप किसी तरह से यहाँ से भी शुरू कर सकते हैं, ऊपर से भी। आपको दस जो है वो गिनकर उनका बंडल बनाना। तो देखिए एक बार हम यहाँ से शुरू करते हैं। देखो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। ये दस हो गई, है ना? यानी इनका हम एक बंडल बना लेते हैं। ये देखिए, ये एक बंडल में आ जाएँगी। उसके बाद बाकी देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच जो है वो खुली डंडियाँ जो है वो रह जाएँगी। यानी ये कितनी हो जाएगी? एक बंडल यानी कि दस और खुली पाँच तो दस और पाँच पंद्रह है, पंद्रह हो जाएँगी। अब इसी तरह से आप भी एक गेम खेल सकते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ बच्चे कुछ गेम खेल रहे हैं ना, आप भी ऐसा ही कर सकते हैं बच्चों। कुछ तिनके हैं या डंडियाँ हैं, उन्हें इकट्ठी कर सकते हैं और उनके दस दस के बंडल बनाकर और आप कितनी, कितने बंडल बने, कितनी खुली तिलियाँ बची और ये सब करके और आसानी से गिन सकते हैं उनको, ठीक है। अब आगे है, गिनी गिलहरी और चींची चिड़िया ने डंडियाँ इकट्ठी की। क्या तुम पता लगा सकते हो कि दोनों के पास मिलकर कितनी डंडियाँ इकट्ठी हो गई? यहाँ पर देखो, ये गिनी गिलहरी है और इन्होंने क्या किया है, कितने बंडल हैं? एक, दो, दो बंडल हैं और खुली डंडियाँ कितनी है? एक, दो, दो खुली डंडियाँ। तो कैसे लिखेंगे हम इसको, ये देखिए एक बार। यहाँ देखो दे रखा है इसके गिन्नी गिलहरी के पास दो तो बंडल हैं, तो यहाँ लिखेंगे हम दो, और खुली डंडियाँ कितनी हैं? दो, ये हम यहाँ लिख देंगे। अब है यहाँ पर देखो ये चींची चिड़िया, चींची चिड़िया के पास कितने बंडल हैं काउंट करके बताओ। तीन, वेरी गुड, यहाँ लिखेंगे तीन। अब इसके पास खुली डंडियाँ कितनी हैं इनको काउंट करो, ये भी तीन है, तो हम यहाँ पर तीन लिख देंगे। अब इसने कहा दोनों के पास, दोनों के पास कितने बंडल हुए? दो और तीन पांच, पांच तो बंडल ये हैं और डंडियाँ कितनी हैं? दो और तीन पांच, पांच डंडियाँ हैं और पांच बंडल है, है ना। अब इसने कहा कुल डंडियाँ कितनी हुई, कुल कितनी डंडियाँ हुई बताओ। देखो बच्चों पांच बंडल हुए, है ना, तो पांच की का जो है पचास हो गई और पांच जो है वो खुली डंडियाँ हैं, तो कितनी हो गई ये टोटल डंडियाँ जो है वो पचास और पांच पिचपन हो गई। यहाँ लिखेंगे पचपन।
अब आगे है ये कितनी डंडियां किसके पास, कितनी डंडियां किसके पास, पता लगाएं कुल डंडियां। यहाँ देखो ये है साहिल, साहिल के पास कितनी है, ये है चीनू, चीनू के पास कितनी है। यहाँ देखो हमें लिखना है साहिल के पास, फिर चीनू के पास, फिर दोनों के पास और कुल डंडियां कितनी हुई, ये सब काउंट करना है। तो कैसे करेंगे, साहिल के पास देखो कितनी है, तीन बंडल है और एक खुली डंडी है। और चीनू के पास कितनी है, दो बंडल हैं, यहाँ लिखेंगे दो बंडल और एक दो तीन, तीन जो है वो खुली डंडी है। दोनों के पास कितने हुए, अब इनको जोड़ लेंगे, एक और ये तीन, कितने हो गए, चार, और तीन और दो पांच, पांच बंडल हो गए और चार खुली तिलियां हो गई। पांच बंडल का मतलब है पचास और चार जो है खुली डंडियां थी तो कितना हो गया, पचास चार चौवन। ये देखिए है ना, चौवन कुल डंडियां हो गई उनके पास। अब आगे इसी तरह से ये सबीना है, ये है हरदीप। सबीना के पास देखिए कितने बंडल हैं, एक बंडल है और खुली लकड़ी कितनी है, एक दो तीन चार पांच छह सात, तो एक बंडल और सात खुली डंडियां हैं। ये है हरदीप, हरदीप के पास एक बंडल है और एक खुली लकड़ी है, तो एक और यहां लिखेंगे एक खुली डंडी। अब इसने कहा है दोनों के पास, दोनों के पास कितना है, पीछे से हम काउंट करने लगेंगे, ठीक है, सात और एक आठ, और बंडल कितने हुए, एक और एक दो, कुल डंडियां कितनी हुई, दो बंडल यानी कि बीस है ना, और आठ ये अट्ठाईस, कुल डंडियां कितनी हो गई, कुल डंडियां हो गई अट्ठाईस। यहाँ देखिए दस, दस बीस और सात ये सत्ताईस और एक ये अट्ठाईस हो गई ना अट्ठाईस। अब आगे है छुटकी चटलू। छुटकी के पास देखिए दो बंडल हैं, एक ये पांच जो है खुली डंडियां हैं। चटलू के पास है तीन बंडल, चार खुली डंडियां। अब दोनों के पास कितनी है इसको काउंट करना है हमें, तो कैसे करेंगे, पांच और चार कितने हो गए, नौ, और दो और तीन पांच। तो अब देखो दोनों के पास कितनी हुई डंडियां बताओ टोटल, हम्म उनसठ। अब इसी तरह से है ये चिंकी, चिंकी के पास तीन बंडल है, पांच खुली लकड़ियां हैं, है ना, खुली डंडियां हैं। लीना के पास दो बंडल, तीन खुली डंडियां हैं। दोनों के पास कितना है इसको काउंट करेंगे। ये काम आपको खुद करना है बच्चों। इसी तरह से टिंकू और चिंकू का जो सवाल है इसको भी आपको खुद ही करना है। तो बच्चों आज जो है इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए इसी चैप्टर का और आधा पार्ट रहता है, वो समझाऊँगी, उसमें आने वाले सवालों को लेकर आऊँगी। तो हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।